Subscribe and press the bell icon to never miss another update from TechnoLaxia.
हाय, मेरा नाम है अभिषेक और आज मैं आपका अपने चैनल technolaxia पर स्वागत करता हूं। क्या आप लोगों को पता है कि आप अपने फ़ोन से किसी दूसरे का फ़ोन कनेक्ट कर सकते हैं और उसको कंट्रोल भी कर सकते हैं, वो भी वायरलेसली। आपको कोई केबल की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप अपने घर बैठे-बैठे किसी और का फ़ोन जो कि आपसे कहीं मीलों दूर बैठा है उसको कनेक्ट करके उसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि ये फैक्ट और ये वीडियो आपके लिए है, तो इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखें और बिना कोई टाइम वेस्ट करते हुए चलते हैं इस वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, अब मैं इस वीडियो में जो भी एप्लीकेशन यूज़ करूंगा उन सबकी डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, तो आपको कोई भी ऐसे प्रॉब्लम या हैवक करने की ज़रूरत नहीं है। आप सीधा डिस्क्रिप्शन में जाके उस लिंक पे क्लिक करके सारी की सारी एप्लीकेशन जो मैं इसमें यूज़ करूंगा इस वीडियो में डाउनलोड कर सकते हैं। तो जो मैं आज एप्लीकेशन आपको बताने जा रहा हूं उसका नाम है AnyDesk। तो मैंने यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि AnyDesk का यहाँ पे एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर रखा है। दो एंड्रॉयड फ़ोन लिए हैं मैंने ये ट्रिक करने के लिए। AnyDesk यहाँ पे भी इंस्टॉल्ड है और यहाँ पे भी इंस्टॉल्ड है दोनों फ़ोनों में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपके दोनों एंड्रॉयड फ़ोन है या आपके पास iOS फ़ोन है या आपके पास विंडोज़ है, पर AnyDesk के एप्लीकेशन दोनों फ़ोनों में होना ज़रूरी है। हम इस वीडियो में आपको सिर्फ एंड्रॉयड टू एंड्रॉयड कनेक्ट करना सिखा रहे हैं। हम iOS और विंडोज़ भी करना सिखा सकते थे, बट वीडियो बहुत लंबी हो जाती तो आप इतना इंटरेस्ट लेते नहीं, तो उसके लिए हम एक छोटी वीडियो दूसरी बना के देंगे आपको। तो स्टे ट्यून्ड विद अस। अभी इसके लिए हम एंड्रॉयड स्टार्ट करते हैं। तो एंड्रॉयड एंड्रॉयड में हमने AnyDesk डाउनलोड कर रखा है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको डाउनलोड कहाँ से करना है। सिंपली आप प्ले स्टोर पर जाए और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको सिर्फ AnyDesk लिखना है। यहाँ पे आप AnyDesk देख सकते हैं, AnyDesk remote control मैंने डाउनलोड कर रखा है, तो यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आ रहा है, आप इसको सीधा इंस्टॉल कर सकते हैं। और यहाँ पे एक और चीज़ आपको इंस्टॉल करनी है, वो है AnyDesk Plugin। इसको डाउनलोड करके भी रख लीजिएगा साथ में, इससे आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये एप्लीकेशन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, दो एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करनी है। ये जो कंट्रोल प्लगइन है ये आपको कहीं पे भी ऐसे ऐप ड्रॉर वगैरह में दिखेगा नहीं, तो ऐसा थोड़ा पैनिक मत होइएगा कि अरे ये मिला नहीं, ये डाउनलोड नहीं हो रखा। तो अब आपको क्या करना है कि जैसे कि अब मेरे को दो एंड्रॉयड फ़ोन कनेक्ट करने हैं, तो मैं अपने इस फ़ोन में AnyDesk खोलता हूँ और मैं अपने इस फ़ोन में AnyDesk खोलता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्लगइन एक्टिवेशन आया जो मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखा था, तो इसको मैं डोंट शो दिस अगेन और ओके कर देता हूँ। और यहाँ पे ये दिखा रहा है कि डाउनलोड यूज सर्विस पे क्लिक करना है, ओके। यहाँ पे मेरा जो पैटर्न मांग रहा है उन्होंने वो दे दिया है और यहाँ पे ऑन का ऑप्शन आ चुका है। और बैटरी ऑप्टिमाइजेशन का पूछेगा तो उसको ओके कर दे दीजिए। ट्यूटोरियल का ऑप्शन पूछेगा, इसको आप साइड करके देख सकते हैं, कनेक्शन स्टेटस वगैरह सब कुछ दिखाएगा। और ये आपका एड्रेस है जो आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंटली यूज़ करना और कनेक्ट का ऑप्शन दे रखा है।
और रिसेंट कनेक्शन आपको नीचे दिखाएगा। ये सारा ट्यूटोरियल इन्होंने AnyDesk ने अपने ही सॉफ्टवेयर पे, अपने एप्लीकेशन पे दे दिया है, तो आपको ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे पहले से दो कनेक्शन यहाँ पे मैंने यूज़ कर रखे हैं। तो it is very easy to use. अगर आपके पास अच्छा इंटरनेट कनेक्शन है तो आप मूवीज़ भी देख सकते हैं इन दो फ़ोनों पे। अगर आपके पास दो अलग अलग फ़ोन हैं और ये फ़ोन कहीं और है और ये वाला फ़ोन कहीं और है, तो आप दोनों मूवी या आपको यूट्यूब पे कोई वीडियो देखनी है साथ में देखनी है, कपल्स का होता है ज़्यादातर ऐसा, तो अगर आप ऐसा करना चाहते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो मेरा एड्रेस है वो दिखा रहा है three seven four seven one two six seven zero और यहाँ पे one eight two eight one six seven six three. अब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप दोनों को अपने एक्सचेंज करने हैं, आप दोनों में से किसी एक एप्लीकेशन का जो एड्रेस है वो लिख सकते हैं। जैसा कि अब मैं यहाँ से लिख रहा हूँ three seven four seven one two six seven zero, इसको मैंने रिक्वेस्ट भेजा है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं सिक्योरिटी की वार्निंग वगैरह आ रही है, तो इसको आप डोंट शो अगेन और स्टार्ट नाउ कर दीजिए। I am aware of this always. अगर आपके पास यहाँ पे you know Google पे वगैरह है तो यहाँ पे ये आपको एरर वगैरह दिखाएगा, बट आप यहाँ पे आप कर सकते हो। यहाँ पे कनेक्टिंग का वेट दिखा रहा है, जब तक यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं होगा तब तक यहाँ पे कुछ शो नहीं होगा। तो हम चलो इसको एक्सेप्ट करते हैं और यहाँ पे दिखाएगा कि फ़ोन का नाम दिखाएगा कि आपको इससे कनेक्ट करना है, तो मैंने यहाँ पे एक्सेप्ट कर दिया। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वाला जो फ़ोन है वो इस वाले फ़ोन में कनेक्ट हो चुका है। अब अगर आपको वेरीफाई करना है ये चीज़ तो मैं आपको वेरीफाई करा देता हूँ। अब जैसे मैं इस फ़ोन को चला रहा हूँ तो यहाँ पे देखिए दोनों की स्क्रीन सेम है, seven fifty five seven fifty five. अब मैं इसको करता हूँ तो इसमें जो ऐप्स है वो यहाँ पे दिखेंगे मेरे को। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मैंने प्लगइन इंस्टॉल किया था वो यहाँ पे शो हो रहा है। यहाँ पे ये देखिए ये शो हो रहा है। तो अब इसमें आपको क्या करना है कि इसको आप ऐसे होल्ड करके रखना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कीबोर्ड और माउस का ऑप्शन दिखा रहा है। तो यहाँ पे जो मैंने पहले को माउस दिखा रहा था मैं उससे ना स्क्रॉल कर पा रहा था ना रिमोट कर पा रहा था, मतलब जो मेन कंट्रोल था वो मेरा इस पर हो नहीं पा रहा था, क्योंकि माउस से ज़्यादातर लैपटॉप या डेस्कटॉप कनेक्ट हो सकते हैं पर फ़ोन को नहीं कर सकते, तो उसके लिए स्क्रॉलिंग चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रॉलिंग का ऑप्शन दिखा रहा है यहाँ पे, ये टच वाला, इस पर मैंने क्लिक किया। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं इसको ऐसे यहाँ से स्क्रॉल कर रहा हूँ तो वहाँ पे स्क्रॉल हो रहा है, थोड़ा लैगिंग हो रहा है यहाँ पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से इसको यहाँ पे कनेक्ट करके चला रहा हूँ। जैसे मैंने ऐप ड्रॉर खोला है, यहाँ पे ऐप ड्रॉर खुल रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं स्लाइड कर रहा हूँ, वहाँ पे स्लाइड हो रहा है। बेस्ट इंटरनेट कनेक्शन होना ज़रूरी है यहाँ पे। अगर बेस्ट इंटरनेट कनेक्शन नहीं है तो आपको ऐसे लैग्स देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पे मेरे को भी देखने को मिल रहा है, पर इतना ज़्यादा भी लैग नहीं है कि मैं अपना फ़ोन जो है मैं कंट्रोल नहीं कर सकता। तो लेट्स अज्यूम कि मैं यहाँ पे अमेज़न खोल के देखता हूँ। तो जैसे आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे अमेज़न खोल रहा हूँ तो वहाँ पे भी अमेज़न खुल रहा है। यहाँ पे मैं सारा कुछ देख सकता हूँ अमेज़न का जोन सा भी है।
तो जैसे मेरे पेरेंट्स हैं, उनको अगर मेरे को शॉपिंग वगैरह करानी हो, मैं हॉस्टल में हूँ, उनको अमेजन के बारे में इतना कुछ पता नहीं है, मुझे उनको ये चीज़ें सिखानी है, तो ये चीज़ मैं कर सकता हूँ। और मैं अपने पेरेंट्स को बता सकता हूँ कि आप यहाँ पे जाके अमेजन से ये चीज़ें खरीद सकते हैं, आपको अगर ये चीज़ खरीदनी है आप ये चीज़ खरीद सकते हैं। साथ ही साथ अगर मैं चाहूँ तो उनका व्हाट्सएप भी खोल सकता हूँ, यूट्यूब वगैरह भी खोल सकता हूँ। बट व्हाट्सएप खोलने में ये चीज़ रहेगी कि अगर फिंगरप्रिंट लगा रखा अगर आपने व्हाट्सएप पे सिक्योरिटी रीजंस के लिए तो वो नहीं खुलेगा, तो आपको उसको खोलने के लिए उनको ही बोलना पड़ेगा कॉल पे कि आप अपना व्हाट्सएप खोलो, अगर आपको उनको कुछ बताना है व्हाट्सएप ट्रिक्स वगैरह के बारे में। और अगर आपको व्हाट्सएप की ट्रिक्स के बारे में जानना है तो हमारा कार्ड ऊपर दिया हुआ है, उस पर क्लिक कीजिए और व्हाट्सएप की ट्रिक्स के बारे में भी जान सकते हैं आप। अब जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मेरे को अगर सेटिंग्स वगैरह खोल के देखता हूँ तो यहाँ पे भी देखिए सेटिंग्स वगैरह बिल्कुल ही सीमलेस चल रहा है यहाँ पे, क्योंकि मेरा वाईफाई के साथ कनेक्टेड है। तो ये है AnyDesk और मुझे लगता है कि ये बहुत ही बेनिफिशियल एप्लीकेशन है आप लोगों के लिए और आप इस चीज़ को बहुत ही अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हो, फैमिलीज़ के लिए यूज़ कर सकते हो। ये मैक्सिममली जो है वो ऑफिस वगैरह में यूज़ होता है जब आपको रिमोटली अपना काम अपने घर से करना पड़ता है और आपको कनेक्ट करना पड़ता है जो आपका ऑफिस में डेस्कटॉप वगैरह है उससे कनेक्ट करना पड़ता है। बट ये आप अपने घर पर भी यूज़ कर सकते हैं। अभी मैंने सिर्फ एंड्रॉयड से एंड्रॉयड कनेक्ट करना सिखाया है, बट जल्दी मैं आपको ये भी बताऊँगा कि आप किस तरह से iOS से या अपने विंडोज़ से अपने फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने यूट्यूब खोला है, अगर अगर मैं देखना चाहूँ ये वाली वीडियो
For India and China at this stage, easing the tensions at the border may be the most sensible thing to do. However, due to the recent violent face-off that took place between the two nations, several
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने यूट्यूब की जो वीडियो है वो भी चला के देख ली है। तो it's very good option for you कि आप ये एप्लीकेशन यूज़ कर सकते हैं। मैं आप लोगों से बस यही कहना चाहूँगा कि ये वीडियो आप लोगों के लिए थी, आप इसका अलग अलग यूज़ कर सकते हैं, अपने दोस्तों में फैला सकते हैं इसको, अपने फैमिलीज़ के साथ यूज़ कर सकते हैं। अगर आप रिलेशनशिप में हैं तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल चीज़ है। यही थी वीडियो, होप आपको ये अच्छी लगी हो और मैं आपका वेट करूंगा अगली वीडियो में। Thank you, subscribe to our channel, press the like button and also comment करो। Thanks for being with us. That's it. My name is Abhishek and it's TechnoLaxia.
And now I know my heart is a ghost town.